हेई रादे रादे आज हम देसी नसले की एक और गाय के बारे में बात करेंगे जिसका नाम हल्लिकर गाय ये गाय मुख्यतर करनाटक की है तो आज इस वीडियो के अंदर हम इस देसी नसले की गाय के बारे में जानकारी हासिल करेंगे देसी नसले की गायों के बारे में बात करने से मेरा सिर्फ एक मकसद होता है कि आप देसी नसले की गायों से परचीत हो जाएं यानि अपने देस की गायों से परचीत हो जाएं अपने देस में क्या क्या है और कितनी अच्छी अच्छी चीजे हैं वो आप जाने हमारे एनिमल्स जो हैं वो हमारे जलवायू के अनुकूल हैं मतलब भारत में जितने भी एनिमल्स पाया जाते हैं हर कंट्री की अपनी विसेश्था होती है लेकिन क्योंकि हम भारत में रहते हैं तो हमको भारत की जो प्रजातियां हैं उनके बारे में जानना ज यहां पर उपोशलो कर बंदी दोनों प्रकार की जल्वाईवर भारत में जब दोनों तरह की जल्वाईव पाई जाती है तो यहां पहारी जल्वाई, मैदानी जल्वाई, रेग्रिस्थानी जलवाई हस्त हर तरह की तो यहां पे हर तरह के एनिमल्स भी पाये जाते हैं और यह यहां क्रहने के लिए एडाप्ट होते हैं और इसलिए यहां के लोगों के लिए भी यह बहुत जादा बेनिफीशल होते हैं लेकिन हम इनके महतों को जान ही नहीं पाए आज कल क्या है कि हम अपने origin के तरफ उसक है ही नहीं हम जानना ही नहीं चाहते हैं कि हमारी origin कहा है हमारी मतलब भारत की क्या क्या origin है तो आप इससे परचित हो जाए इस वज़े से ये वीडियो में बनाती हूँ और मुझे मैं भी actually इन से परचित होना चाहती हूं, इस वज़े से ये वीडियो मैं बनाती हूं, तो इस वीडियो में हलिकर गाय के बारे में बताऊंगी आपको, तो चलिए जानते हैं, हलिकर गय करनाटक की गया है जो करनाटक के वहाँ सारे जिलो में पाई जाती है जैसे बैंगलूरू और जिलो में करनाटक में ये पाई जाती है हलिकर नाम कैसे पढ़ा इस गाय का तो यहां एक हलिकर जनजाती पाई जाती है और इसी जनजाती के नाम पर इस गाय का नाम हलिकर गाय पढ़ा हलिकर जनजाती का जो मुख्य पेशा है वो पशुपालन ही है और इस गाय का नाम भी हलिकर है हलिकर प्रजाती की जो गाये होती हैं देसी गाये जो होती हैं ये बहुत ही मजबूत गाये मानी जाती हैं इनके नंदी और गाये दोनों ही बहुत मजबूत माने जाते हैं और ये दचिर भारत की गायों की प्रजाती में सर्वत्तम प्रजाती मानी जाती हैं ये दचिर भारत की गाये हैं और दचिर भारत की गायों की प्रजाती में हलिकर गाये सरवाधिक अच्छी प्रजाती मानी जाती हैं मतलब सर्वत्तम सबसे अच्छी प्रजाती मानी जाती ह क्योंकि इसके ये दुधारू गाए भी ये बहुत अच्छी दुधारू गाए भी होती है और क्योंकि ये गाए बहुत मजबूत होती है इसके पैर बहुत मजबूत होते हैं और लंबे होते हैं इनकी पूछ जो होती है इनके पैर के पिछले पैर के टकनों से बहुत नीचे तक होती है तो इस वज़े से यह बहुत मजबूत गाय होती है यह लंबे समय तक आराम से बहुत कम चारे में चल सकती है और चलने के बाद अच्छा दूद दोती है हर देशी नसल की गाय की एक खाजियत होती है कि इनको आप कम भी चारा देंगे न तो भी अपना प्रॉपर कम हो जाता है लेकिन यह देती है तो इनको बहुत खास खयाल नहीं राखना पड़ता है लेकिन हां बस अगर आप इनको पालना चाहते हैं तो आपको अच्छे Shed की विवस्था करनी चाहिए जहां हावा पानी आता हो पानी का अच्छा निकास हो और हावा की अच्छी आव इनकी सींग के त्वारा आप देख सकते हैं कि इनकी जो सींग होती है वह आपके पीछे की तरफ मतलब बहुत नुखीली सींग होती है और पीछे की तरफ होती है पीछे की तरफ मुड़ी हुई और उपर की तरफ चिप की मतलब फैली नहीं होती है उपर की तरफ थोड़ी ज जो है वो माथा एकदम उपर की तरफ सींग की तरफ होता है और इनके जो चहरे का वो होता है नाग की तरफ जुकी होती है आप देख सकते हैं और जो इनके गल कंबल होते हैं वो बहुत ज्यादा लटके हुए गल कंबल हल लिकर गाय के जो गल कंबल होते हैं बहुत लटके यहां यह गायहिए इसके पर कते बड़े हैं, मतलब यह मजभूत गाय değ का होती है लेकिन इनके पर मजभूत और लमबे होते हैं इनके दूद देने की छमता की बात करें तो जब ये एक बार बच्चा देती है तो इनका दूद देने का डियोरेशन जो होता है वो हजार दिन का होता है तो ये हजार दिन तक दूद देती है और आराम से 10 लीटर दूद ये दे सकती है इनका दूद भी अन्य गायों की देसी तो हलिकर गाए दच्छड भारत की सर्वत्तम गाय मानी जाती है और इसकी सींग इसकी पहचान है और यह बहुत मजबूत गाय मानी जाती है इसका दूद एटू टाइप और इसके दूद में फैट की मातरा सारे 5 प्रतिशत इसके पैर लंबे होते हैं यह मद्यमाकार की गाय होती है और इसके सींग भी मजबूत होते हैं इनके नंदी बहुत मजबूत होते हैं जो इन से आप किसी भी तरका क्रिशीğı कारे या डूलाई का कारे करा सकते हैं और यह करनाटक मुख्यता करनाटक रीजन में पाई जाती है दच्छुड भारत के करनाटक रीजन में करनाटक के बहुत सारे जीलों में ये गाय पाई जाती है तो ये रही हल्लिकर गाय के बारे जानकारी जो एक देशी नसी की गाय है अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक और शेयर करें धन्यवाद